इतनी कंट्रोवर्सीज के बाद एनटीए के लिए बहुत ही ज़रूरी हो गया था अपनी छवि को साफ करना, और शायद उसी के मद्देनज़र रखते हुए कुछ नए चेंजेस प्रपोज किए गए हैं एनटीए में एक टोटल ऑलराउंड रिफॉर्मेशन लेकर आने के लिए। स्वागत है आप सभी का ugc net Adda247 पे। मैं हूं ऐश्वर्या पुरी। आज मैं आपको बताने वाली हूं उन सभी पॉसिबल चेंजेस के बारे में जो हमारे अपकमिंग नेट साइकिल्स में देखने को मिल सकते हैं। इसका बेसिस हमें मिल रहा है उन चेंजेस के आधारों पर जो NEET एग्जाम के लिए प्रपोज किए गए हैं। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि NEET एग्जाम की कंट्रोवर्सी प्रीसीड कर रही है नेट एग्जाम की कंट्रोवर्सी को। नेट एग्जाम जो कि जून साइकिल में सिंगल डे में कंडक्ट हुआ था, ऑफलाइन मोड में कंडक्ट हुआ था, उसमें एक बहुत ही बड़ी दिक्कत सामने आई थी जब एग्ज़ाम लीक की बात चली थी। उससे पहले NEET की कंट्रोवर्सी ऑलरेडी अपने परवान पे थी। ऐसे में एनटीए की एक टोटल रिफॉर्मेशन की बात की जा रही थी, उसके पूरे वर्किंग की संशोधन की बात की जा रही थी। 18 एग्जाम की इस कंट्रोवर्सी के बाद और NEET की कंट्रोवर्सी के बाद 22 जून को एक नई कमेटी को एस्टैब्लिश किया गया था जिसके चेयरपर्सन इलेक्ट किए गए थे इसरो के एक्स चेयरपर्सन के राधाकृष्णन जी। हाल ही में उन्होंने अपनी रिकमेंडेशन सबमिट कर दी है सुप्रीम कोर्ट को, जिसको हालांकि अभी तक ऑफिशलाइज नहीं किया गया है, ऑफिशियली उसको अभी तक रिलीज़ नहीं किया गया है, लेकिन न्यूज़पेपर्स में, मीडिया में ऑलरेडी ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास आउट है। ये इन्फॉर्मेशन हालांकि है अभी NEET के लिए, लेकिन यहाँ से कुछ पॉसिबल चेंजेस हमें आने वाले टाइम में नेट एग्जाम में भी देखने को मिल सकते हैं। NEET एग्जाम की पर सबसे पहले बात कर लेते हैं कि NEET एग्जाम के मेजर चेंजेस क्या हैं। सो, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट चेंज है यहाँ पर कि इसमें स्टूडेंट्स के, कैंडिडेट्स की अटेम्प्ट्स की लिमिट्स को रिड्यूस कर दिया गया है। रिड्यूस क्या, उस पर एक स्टॉप लगा दिया गया है, क्योंकि पहले स्टूडेंट्स ऑलमोस्ट अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स दे सकते थे, अब उनको सिर्फ चार अटेम्प्ट्स देने का ही मौका मिलेगा। मैं आपको बता दूं कि ये पैटर्न जो है वो जेई से बोरो किया है। जेई में आपको साल में दो बार एग्जाम देने का मौका मिलता है, टोटल आपको चार ही अटेम्प्ट्स मिल रहे हैं। बिल्कुल उसी पैटर्न पर NEET में भी आपको चार ही अटेम्प्ट्स का मौका मिलेगा। हालांकि गौरतलब ये है कि ये साल में दो बार नहीं बल्कि एक बार कंडक्ट होने वाला एग्जाम है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक लिमिट सेट कर दी गई है ताकि इससे ज़्यादा अटेम्प्ट्स कैंडिडेट्स ना दें, ताकि ये जो एक भीड़ मची रहती है और उसकी वजह से एक ऑब्वियस लॉजिस्टिकल प्रॉब्लम्स आती हैं वो एनटीए को फेस ना करनी पड़े। दूसरा मेजर चेंज यहाँ पर लाया गया है वो है end to outsourcing of the exam. क्योंकि एग्जाम को कंडक्ट करवाने वाली बॉडी एनटीए है, एनटीए इतने बड़े स्तर पे जब एग्जाम कंडक्ट करवाती है और NEET जैसा एग्जाम जो अब से पहले सिंगल डे में हो रहा था, उस एग्जाम को कंडक्ट करवाने में बहुत ऑब्वियस लॉजिस्टिकल चैलेंज आता था। सो, उस चैलेंज को ओवरकम करने के लिए वो मल्टीपल आउटसोर्स पार्टनर्स को इनवाइट करते थे सो that उनको एग्जाम कंडक्ट करवाने में किसी तरीके की दिक्कत या तकलीफ ना आए। तो यहाँ पर सेंटर्स भी ये आउटसोर्स कंपनीज जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं, सेंटर्स भी इन्हीं के रहते थे और एग्जाम में इन्विजिलेटर्स भी इन्हीं की तरफ से आते थे, सारी टेक्नोलॉजी भी यही प्रोवाइड कर रहे थे। इसकी वजह से लीकेज होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे थे, बिकॉज कहीं पर भी किसी किसके पार्ट पे दिक्कत हुई, कहाँ पे एग्जैक्टली लीकेज हुई, ये पिन पॉइंट करना बहुत ही मुश्किल था। वैसे भी एक बेसिक ह्यूमन नेचर तो आप सभी लोग जानते हैं कि कोई भी इंसान गलती खुद के सर पे नहीं लेना चाहता, इंसान हमेशा गलती किसी दूसरे के सर पे फोड़ता है। तो ये भांडा जब फूटा कि एनटीए की पूरी वर्किंग ही इतनी फ्लॉड है, तो ऑफ कोर्स उसको एक बड़े लेवल पे चेंज करना था। तो ये सारे ये मल्टीपल लेवल पे ये जो लीकेजेस हो रही है, इनको once and for all cure करने के लिए मल्टीपल चीज़ें यहाँ पर प्रपोज की गई हैं। जैसे कि पहली बात तो आपकी एग्ज़ाम मल्टीपल शिफ्ट में हो, ताकि पर शिफ्ट या पर डे एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने का प्रेशर किसी भी बॉडी पर ना आए। दूसरा मेजर चेंज हमें यहाँ पर बताया जा रहा है कि एग्ज़ाम मोड को सॉरी एग्ज़ाम में एग्ज़ाम कंडक्टिंग बॉडीज़ जो हैं वो आउटसोर्स ना की जाए, यानी एनटीए जो है गवर्नमेंट बॉडीज़ पर और गवर्नमेंट इन्विजिलेटर्स पर रिलाई करे। इसलिए एक और बहुत बड़ी बात यहाँ पर सामने आ रही है, वो ये है कि अब सिर्फ केंद्रीय विद्यालय या नवोदय विद्यालय या ऐसे ही सरकारी संस्थानों को सेंटर्स बनाया जाएगा। मैं आपको बता दूं, मैंने हाल ही में हमारे दूसरे चैनल्स पर भी एक सेशन कवर किया था जहां पर मैं उत्तर प्रदेश के एग्जामिनेशंस की बात कर रही थी। यूपी में असिस्टेंट प्रोफेसर और टीजीटी पीजीटी पोस्ट पर 2022 में वैकेंसी आई थी, जिसका एग्ज़ाम अभी तक कंडक्ट नहीं हुआ है। तो बात चल रही थी क्योंकि आयोग अभी तक जो है उनका संगठित नहीं हुआ था, आयोग के मेंबर्स इलेक्ट किए गए, फिर उसके चेयरपर्सन इलेक्ट किए गए, एग्ज़ाम कंट्रोलर नहीं थे, तो अब हाल ही में उन्होंने अपने एग्ज़ाम कंट्रोलर को भी अपॉइंट किया है। अब वो एक नई गाइडलाइंस अपनी प्रिपेयर कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि बिल्कुल अभी रिसेंटली जैसे उत्तर प्रदेश में पुलिस भर्ती में बहुत बड़ा एक घोटाले का मामला सामने आया था, ऐसे घोटाले का मामला इन टीचिंग एग्जाम्स में ना आ जाए, इसलिए नई गाइडलाइंस भी प्रिपेयर हो रही थी। तो ये एक प्रपोजल वहाँ पर भी देखने को मिला था कि हम सिर्फ जो सरकारी स्कूल्स या कॉलेजेस हैं वहीं पर सेंटर्स बनाएं, और क्योंकि वहाँ पर आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वो किसी और के लिए काम नहीं कर रहे हैं, वो सरकार के लिए ही काम कर रहे हैं, तो ऐसे एनवायरनमेंट में लीकेजेस होना या किसी तरीके की करप्ट प्रैक्टिसेस होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाते हैं। अच्छा, एक सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट जो मुझे इसमें दिख रहा है और मुझे काफ़ी अच्छा भी लग रहा है वो देखने में, वो है आपका ये पॉइंट कि एग्जाम मोड को हाइब्रिड बना दिया जाएगा। अब भला यह हाइब्रिड मोड का एग्जाम क्या है? हाइब्रिड मोड देखिए ऐसे समझिए कि पेपर में लीकेज कहाँ से हो रही है। मोस्टली ऑफलाइन सेंटर्स में किसी तरीके का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने में भी अपने ऑब्वियस चैलेंजेस हैं, बिकॉज बहुत सारे सेंटर्स पूरे पूरे करप्ट होते हैं। साथ ही साथ आपके ऑफ साइट पर कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर दिया जाता है, तो कोई दूर से बैठ के आपका क्वेश्चन पेपर देख रहा है और वहाँ से वो उसको आंसर कर रहा है। अच्छा, सिमिलरली ये ये ऑनलाइन की दिक्कत है। ऑफलाइन में अपने खुद के चैलेंजेस हैं, जैसे कि क्वेश्चन पेपर जहाँ पे बन रहा है फिर वो प्रिंट हो रहा है, तो हो सकता है प्रिंटर चुपके से कॉपी निकाल ले, या फिर जो ड्राइवर उसको कन्वे कर रहा है टू द exam centre, वहाँ पर किसी तरीके की कोई लीकेज हो जाए, तो वो पिन पॉइंट करना बड़ा मुश्किल था कि ऑफलाइन सेंटर्स में, ऑफलाइन एग्जाम मोड में पेपर लीक कहाँ पे हो रहा है। तो अब इन दोनों के वर्स्ट को छोड़ के इन दोनों के बेस्ट को यूज़ किया जाएगा एक साथ।
Hybrid mode में एग्जाम का मतलब है कि क्वेश्चन पेपर स्टूडेंट तक पहुंचेगा कंप्यूटर के माध्यम से और फिर स्टूडेंट अपनी ओएमआर को पेन एंड पेपर मोड में भरेगा। तो ये भी एक और बहुत बड़ा चेंज है जो NEET एग्जाम में हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल रहा है। अब देखिए, बात ये है, ये तो NEET का बताना मेरा इस सेशन का मेन कंसर्न नहीं था। इस सेशन को लेने का मेरा मेन कंसर्न ये था कि हम उन वेरियस पॉसिबिलिटीज़ को डिस्कस कर सकें जो आपके नेट के एग्जाम में देखी जा सकती है, क्योंकि एनटीए वो कॉमन बॉडी है जो NEET, NET, JEE, CUET जैसे एग्जाम्स को कंडक्ट करवा रही है। और जिस तरीके की बड़ी कंट्रोवर्सी NEET में देखी गई, नेट में भी सिमिलर पैटर्न पे देखी गई, तो आप कहीं ना कहीं मान के चल सकते हैं कि ये जो चेंजेस और ये जो एक रीस्ट्रक्चरिंग हो रही है एनटीए की वर्किंग में, ये सिर्फ एक एग्जाम को ही नहीं, ये इसके अंडर कंडक्ट हो रहे सभी एग्जाम्स को इक्विवोकली इम्पैक्ट करने वाला है। तो as students and aspirants of UGC NET exam, जो आने वाले टाइम में जेआरएफ स्कॉलर्स बनना चाहते हैं या पीएचडी स्कॉलर्स बनना चाहते हैं, उनके लिए क्या मतलब है इन सभी चेंजेस का, आइए उनको थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। सो, सबसे पहले पॉइंट हमारा यहाँ पर आ रहा है लिमिटेड अटेम्प्ट्स पर, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं करंटली ugc NET exam में कोई एज लिमिट नहीं है। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि आपको एक बार नेट का सर्टिफिकेट मिल जाता है तो वो ताउम्र आपके साथ रहता है, यानी आपको उसकी लाइफ लॉन्ग वैलिडिटी मिल जाती है। तो यहाँ पर पॉसिबली एक ऐसा चेंज हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है, जैसे जहाँ पर जेआरएफ में आपको एक लिमिटेड एज लिमिट दी गई है, बिल्कुल उसी तर्क पर ugc NET में भी एक लिमिटेड एज लिमिट दी जाएगी। जेआरएफ की लिमिट तो काफ़ी कम है, ugc NET की हो सकता है एज लिमिट को तकरीबन 40-42 तक बढ़ा दिया जाए। ये वो एक स्टैंडर्ड एज लिमिट है जो वेरियस टीजीटी पीजीटी एग्जाम्स में यूज़ की जा रही है। हम 40 या 42 तक मान के चल रहे हैं कि हमें कैंडिडेट को सक्सेसफुली ले सकते हैं सर्विस में, वो वर्कफोर्स में आ सकता है, अभी वो अपने हेल्थ के प्राइम पे भी है और वो अच्छे खासे 20-25 साल अपने सर्विस को दे सकता है, फिर उनको रिटायर करके हम एक नई वर्कफोर्स को यहाँ पर एंट्री देंगे। क्योंकि आने वाले टाइम में सरकार को बहुत सारे नए कॉलेजेस खुल रहे हैं, अपने एजुकेशन सिस्टम को एक्सपैंड कर रहा करना है, बढ़ती पॉपुलेशन के को मद्देनज़र रखते हुए हमें नई जॉब्स की क्रिएशन भी करनी है। Uh, लेकिन यहाँ पर एक ऑब्वियस चैलेंज यहाँ पर ये आता है कि ये प्राइमरी लेवल तक ठीक है, हायर एजुकेशन लेवल में बॉटल नेक बहुत ज़्यादा नैरोअर होता जाता है, है ना। आप बहुत ही लिमिटेड लोगों को वहाँ तक पहुँचा रहे हैं, लेकिन अगर आप उनकी एज लिमिट भी सेट नहीं कर रहे हैं और आप उनको लाइफ लॉन्ग वैलिडिटी भी दे रहे हैं सर्टिफिकेट की, तो एक ऑब्वियस कुछ चैलेंजेस वहाँ पर आ जाते हैं। मतलब एक पॉइंट आ जाएगा जब शायद हम ugc NET के थ्रेशोल्ड पर आ जाएंगे, उसके बाद क्या। तो there is a very good possibility कि शायद ugc NET में भी लिमिटेड अटेम्प्ट्स और इसी के साथ साथ एक एज लिमिट, एक एज कैप की भी बात प्रपोज कर दी जाए।
दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर आ रहा है नेगेटिव मार्किंग का, और बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है ये, और ये आई थिंक एक ऐसा क्वेश्चन है जिसके अराउंड बहुत सारी रूमर मॉन्गरिंग भी होती है, रूमर मिल्स भी रनिंग रहते हैं। स्टूडेंट्स कभी-कभी पैनिक में पूछ लेते हैं मैम कि एक रैंडम वीडियो हमने यूट्यूब पे देख ली और बताइए नेगेटिव मार्किंग आ गई है क्या नेट में। तो इसको भी थोड़ा सा मैं लॉजिकली आपको समझा देती हूँ। नेगेटिव मार्किंग जनरली उन्हीं एग्जाम्स में होती है जिनके बाद जिससे क्वालिफाई करके या तो आपको किसी दूसरे एग्जाम में जाना है, जैसे कि आपका सी सैट का एग्जाम है फॉर, uh, यूपीएससी, वो भी एक क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है, बट उसके इस क्वालिफाइंग पेपर में आपको नेगेटिव मार्किंग से डील करना है। दूसरी तरफ कुछ और ऐसे एग्जाम्स हैं जिसके बाद आपको डायरेक्टली नौकरी मिल जाती है, जैसे कि आपके T G T P G T exams, वहाँ पर भी आपको जनरली नेगेटिव मार्किंग्स देखने को मिलेगी। ugc net का एग्ज़ाम ना तो आपको नेक्स्ट किसी लेवल पर लेकर जा रहा है, ना ही वो आपको you know कोई जॉब की सिक्योरिटी दे रहा है, जॉब इंश्योर कर रहा है, है ना। तो क्योंकि वो ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा, इसलिए चांसेस कम हैं कि ugc net जैसे एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग प्रपोज की जाए। ऑलरेडी हमारा एग्जाम अपने स्कोप और अपनी डिफ़िकल्टी लेवल में काफ़ी हाई पे है, उसका थ्रेशोल्ड ऑलरेडी काफ़ी ऊपर की तरफ है, तो चांसेस कम हैं। देश भर में जितने भी आपके ऐसे क्वालिफाइंग नेचर के पेपर हैं उनमें किसी में भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है except for C SAT. But C SAT की बात ही अलग है, उसके बाद आप यूपीएससी के लिए तैयार हो रहे हैं, ये यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट करवा रही है, आप एक ऑफिसर बनने की तैयारी कर रहे हैं, और वहाँ पर सिलेक्शन रेट भी बहुत ही कम है, एक परसेंट या उससे भी कम है। ugc net में सिलेक्शन रेट भी हमारा हायर है, सिक्स परसेंट या उसके आसपास रहता है। तो अगेन यू यूजीसी जैसे एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग डाल के कुछ वो कुछ बहुत अच्छा अपने लिए क्रिएट नहीं करेंगे, कोई स्पेशल नीश वहाँ पर नहीं क्रिएट हो रहा है। सो इसकी पॉसिबिलिटी अगेन मुझे काफ़ी कम लग रही है। नेक्स्ट पॉसिबिलिटी है यहाँ पर एग्जाम मोड की। एग्जाम मोड मुझे लगता है डेफिनेटली जिस तर्क पे अ, अभी अ, ये NEET में प्रपोजल आ रहा है कि हम जितने भी प्राइवेट प्लेयर्स हैं यहाँ पर उनको सिचुएशन से निकालकर, उनको गेम से हटाकर सिर्फ सरकारी स्कूल्स या कॉलेजेस में, सरकारी संस्थानों में एग्जाम करवाएंगे, और इनमें जो इन्विजिलेटर्स हैं वो भी सरकारी ऑफिसर्स बनेंगे, सरकारी शिक्षक बनेंगे। बिल्कुल उसी तर्क पे मुझे लग रहा है कि नेट एग्जाम में भी ये कर देंगे। साथ ही साथ पेपर का हाइब्रिड होना मुझे लगता है बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ये नेट में होगा या नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है कि ये नेट में भी आइडिया इनको इंक्लूड कर देना चाहिए और कोई बड़ी बात नहीं है, कर भी दें। क्योंकि जब ये NEET जैसे बहुत बड़े एग्जाम के लिए जिसमें नेट से भी ज़्यादा लोग अपीयर कर रहे हैं, अच्छा अब NEET को भी वो मल्टीपल शिफ्ट्स में कर रहे हैं, ugc net exam तो ऑलरेडी मल्टीपल शिफ्ट्स में हो रहा है, तो लॉजिस्टिकली उनके लिए और ज़्यादा आसान हो जाएगा उस आइडिया को इंप्लीमेंट करना in the NET exam vis vis the NEET exam. तो जो चीज़ NEET में हो रही है that is the hybrid mode, NET में वो डेफिनेटली अप्लाई हो सकती है और कर ही देनी चाहिए, क्योंकि ये जो बीच में एग्जाम में पेपर लीक हो रहा है, एग्जाम लीक हो रहा है, इस पचड़े से हम बच जाएंगे। आप जानते हैं ना कि हमारा जो री एग्जाम हुआ है अभी अगस्त और सितंबर वाले साइकिल में, उसमें भी इंग्लिश जैसे बड़े सब्जेक्ट्स में भी एक एक सेंटर पे लीकेज हुई थी, वहां पर भी तमाशा हुआ था, री एग्जाम का भी री री एग्जाम हुआ है।
तो एनटीए अपने आप को मजाक बनने से फिर से बचा ले, इसके लिए बेहतर यही है कि ये जो इतना बढ़िया प्रपोजल उन्होंने NEET के लिए प्रपोज किया है उसको नेट पे भी अप्लाई कर दे। तो कहीं ना कहीं इन तीनों में से अगर मैं देखूं तो लिमिटेड अटेम्प्ट्स और एज लिमिट पे कैप लगाना एक ऑप्शन है जो नेट में हो सकता है। एग्जाम मोड को हाइब्रिड कर देना कि पेपर आप तक ऑनलाइन पहुंचे, आप उसको अटेम्प्ट करो offline pen and paper mode में, आंसर आप भरोगे ओएमआर में, ये भी पॉसिबिलिटी है जो आने वाले टाइम में नेट में हो सकती है। नेगेटिव मार्किंग की possibility for the longest time मुझे नहीं लग रही है, ठीक है। अभी कुछ साल आप मान के चलो आप इससे बचे रहोगे, नेगेटिव मार्किंग एग्जाम में 99% नहीं होगी, उसकी आप टेंशन मत लो, उस टेंशन से आप आगे बढ़ो। कोई भी आपको कुछ और बोले तो या तो वो लॉजिक दे आपको, लॉजिक नहीं दे पा रहा है तो ऐसी बातों को सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब तो बस क्या है, तेल देखो तेल की धार देखो, बहुत ही जल्दी ये रूल्स ये सजेशंस इंप्लीमेंट हो जाएंगे अपकमिंग NEET साइकिल्स में, और NEET के बाद ऑफ कोर्स अगली नज़र इनकी नेट पे पड़ेगी। तो फिलहाल के लिए ये जो हमारा अपकमिंग दिसंबर अटेम्प्ट है इसमें तो इनमें से कोई चेंजेस नहीं होंगे, और जिस स्पीड पे एनटीए चल रहा है प्रॉबेबली जून 2025 अटेम्प्ट में भी ये कोई चेंजेस नहीं होंगे। लेकिन हाँ, अगले साल के दिसंबर अटेम्प्ट में यानी दिसंबर 2025 अटेम्प्ट में आपको कुछ पॉसिबल चेंजेस इसके पैटर्न में और कंडक्ट करने के तरीके में देखने को मिल सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो हिट द लाइक बटन, और ऐसी और इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब करके रखें हमारे official YouTube channel UGC NET Adda247 को। मैं हूं आपकी अपनी ऐश्वर्या पुरी। Thank you.